दोस्तो इस चलती फिर्ती दुनिया में हम सलक पर जब चलते हैं तो अचानक से हमें पता नहीं होता है कि आगे का रास्ता कैसा है जब हम सलक पर चलते हैं तो हमें बहुत सारे गड़े सलक पर देखने को मिल जाएगा और गड़ों की वज़ा से बहुत सारे एक्सिडेंट भी हो जाते हैं एसे में दोस्तों हमें सलक पर आख कान खोल कर चलने की जरूरत होती है दोस्तों हाथ से की संभावना तब और भी बढ़ जाती है जब सलक के रास्ते पर पानी भरा हो उस समय दोस्तों हमें आखों से देखने के बाद भी सिर्फ पानी ही पानी दिखता है सड़क पर गड़े कहा है हमें पता भी नहीं होता है आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि सड़क पर चारो तरब पानी भरा हुआ है और लोग इसी पानी में रिस्क लेकर पानी पर चलने को मजबूर है एक सक्स अपनी स्कूटी लिए आगे बढ़ रहा है और पीछे एक मह महिला भी बैठी हुई है उन्हें पता नहीं होता है कि उनके साथ आगे क्या होने वाला है वो सक्स इसकूटी के साथ जैसे ही आगे बढ़ता है महिला और पुरुस दोनों गड़े में गिर जाते हैं और वो पूरी तरफ से पानी में डूब जाते हैं और दोस्तों वहाँ पर मौजूद लोग दौल कर महिला और पुरुस को बाहर निकाल लेते हैं वीडियो में दीख रहा है कि इसकूटी अभी भी उस गड़े में गायब है दोस्तों मेरी तरफ से उन सभी लोगों को धन्यवाद जो मुसीबत के समय में दौल कर आगे आते हैं आप देख सकते है कि इसकूटी अभी भी उस गड़े में गायब है दोस्तों हमारे भारत में सड़क पर इस तरह के गड़े आम बात हैं क्योंकि हमें हर सड़क पर ऐसे गड़े देखने को मिल जाएंगे दोस्तों हमारे इस वीडियो का उद्देश आप लोगों को जागरूप करना है इसे र महिला पुरूस इसकूटी सवार कैसे एक ही सिकिन में इसकूटी सहित किस परकार से इस पानी से भरे गड़े में गायब हो जाते हैं अचानक सड़क पर मौझूद सभी लोग दौड कर महिला पुरूस के मदद के लिए आते हैं और महिला पुरूस को बहुत ही सुरच्छा पुरुवक बाहर निकाल लिया जाता है, तो दोस्तों इस परकार के गड़ों में कई बार एसे खतरनाक जान लेवा हाथ से भी हो जाते हैं, ऐसे रास्तों पर हमें नहीं जाना चाहिए, जहां हमारी जान जोखम में पड़ जाए, तो दोस्तों इस बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें तो दोस्तों मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में